नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राम राम। एक और व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और आज आपको अपनी इस वीडियो में इसकी जो ऑडियो क्वालिटी वो थोड़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिली होगी। सॉरी, देखने को नहीं, सुनने को मिली होगी। ऑडियो कुछ ज़्यादा अच्छी आ रही है। इसका रीज़न ये है कि अपन इसका माइक यूज़ किया। इससे पहले मैं इसमें माइक यूज़ नहीं करता था, डायरेक्ट ऐसे ही वीडियो बना लेता था। बाकी भी खेत का सीन ये है कि गेहूँ में सिंचाई वाला काम चल ही रहा है। इधर अपने सतपाल भैया लगे हुए हैं जो पंप सेट है इसको सेट करने में। ये देखिए आप लोग। और अभी बिल्कुल थोड़ा सा काम बचा है, मतलब इससे आगे की सिंचाई हो चुकी है, जस्ट इतनी सी जगह बची हुई है। बाकी साइड में तो अपनी गाजर वगैरह लगाई रखी हैं, तो इनमें भी सिंचाई इसके साथ ही हो जाएगी। और भाई साहब ये क्यारियों वाला काम तो था अपना, वो सारा भी, भी पेंडिंग में पड़ा है। ये देखिए आप लोग, एक दो तीन, सिर्फ तीन क्यारियाँ बनाई हैं मैंने, बाकी आगे खोद के ऐसे रेडी कर रखा है, लेकिन क्यारियाँ नहीं बना पाए यार। <laughs> निकालेंगे टाइम कभी इनके लिए भी। और बाकी थोड़ा सा फार्म का भी सीन दिखा देता हूँ, इसके बाद मुझे कहीं जाना है तो उधर का भी देखेंगे, अगर कुछ अच्छा सा व्लॉग बन पाएगा तो उधर का भी शूट करके लाएंगे। इधर ये अपने अनु भाई साहब लगे हुए हैं फार्म की साफ़ सफाई करने में, और अभी तो गायों को पानी वानी पिला रहे हैं। और कैसे अनु भाई साहब?
बढ़िया।
लड्डू, मैडम जी, मैडम जी, लड्डू को पिला दिया पानी? लड्डू को भी अभी पानी पिलाना बाकी है। और अभी हम घर से कहीं बाहर जा रहे हैं मंदिर में, और मम्मी अपने साथ चल रही है, तो चलिए चलते हैं फिर उधर। अभी हमारी ये वाली बाइक तो ख़राब होगी, स्टार्ट ही नहीं हो रही, आधा घंटा हो गया लगे हुए, इसलिए अभी ये वाली बाइक लेके आए हैं पड़ोसियों से, ये लेके चलते हैं अपन। आजा माँ। तो यार मैं अभी पहाड़ पे बैठा हूँ, देखो पीछे की साइड में आपको पहाड़ी पहाड़ दिखाई दे रहे होंगे, और उधर नीचे की साइड में सामने वो जो जगह दिखाई दे रही है वहाँ पे एक छोटा सा मंदिर है, मम्मी उस मंदिर में गई हुई है और भाई अपन इस पहाड़ पे चढ़े हुए हैं। ये जो मंदिर हम इसमें बचपन से आ रहे हैं, लेकिन जब भी मंदिर में आते हैं मंदिर में पूजा पाठ की और फिर वापस घर की तरफ निकल जाते हैं। तो मेरी हमेशा से इच्छा थी कि कभी इस पहाड़ पे ज़रूर चढ़ना है, लेकिन कभी हिम्मत नहीं हुई चढ़ने की, क्योंकि डर लगता था पहाड़ पे चढ़ने में, फिर फिर दूसरा कोई साथ भी नहीं होता था चढ़ने के लिए। लेकिन आज अपन हिम्मत की है और अपन पहाड़ पे चढ़े हैं। और ये देखो मेरे पैरों का क्या हाल हो रखा, इतने सारे कांटे चिपक रखे हैं। और हवा भी ठीक ठाक चली ऊपर की साइड में, वो सामने नीचे की साइड में जो घर दिखाई दे रहे हैं वहाँ पे जेसीबी से काम चल रहा है। ये देखिए आप लोग।
और अभी तो मैं सिर्फ आधी दूरी कवर की है, अभी तो बहुत ऊपर जाना है क्योंकि मुझे पहाड़ की जो चोटी है उस चोटी पे चढ़ना है। और ये जो पहाड़ है ना, ये पहाड़ है दुनिया के सबसे पुराने पहाड़, जो अरावली पर्वतमाला आपने सुना होगा, तो अरावली पर्वतमाला के पहाड़ हैं ये। और अब ये जो जगह है ये हमारा झुंझुनू ज़िला लगता है। झुंझुनू ज़िले में खेतरी नाम का एक कस्बा पड़ता है, तो वो जगह है। ये देखिए आप लोग। और आगे सामने की साइड में देखो कितना मस्त व्यू दिखाई दे रहा है, ये देखिए आप लोग, गजब है। और आगे की साइड में जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी सामने पहाड़ी पहाड़ है, दूर दूर तक पहाड़ है, पूरा पहाड़ी एरिया है। और अभी चलते हैं ऊपर की साइड में। मेरी सांस फूल रखी बहुत ज़्यादा, क्योंकि अभी बहुत नीचे से ऊपर चढ़ के आया हूँ मैं। और दूसरा मेरा पहले से वेट काफ़ी बढ़ रखा है इन दिनों में, छः सात के जी वेट बढ़ गया। पहले मेरे में seventy one seventy two K G weight हुआ करता था, लेकिन अभी कुछ दिनों से मेरा वेट एट्टी के पास जा रखा है। ये देखिए कैसे तोंद निकली हुई है। पहले मैं डेली शाम को ग्राउंड में जाता था प्रैक्टिस वगैरह करने के लिए, जहाँ पे अपन रनिंग वगैरह करते थे, एक्सरसाइज वगैरह करते थे। लेकिन अभी जैसे बिजनेस शुरू कर दिया है तो इस वजह से टाइम नहीं मिल पाता, वो ज़्यादा सांस फूल रखी है, तो मतलब ग्राउंड में जाना छूट रखा है। लेकिन भैया अगर यही हाल होता रहा तो दिक्कत हो जाएगी। तो अपन कंटिन्यू करेंगे ग्राउंड में जब भी अपने को कुछ टाइम मिल जाएगा। मैंने बताया था ना मुझे एक बंदा चाहिए होगा अपनी इस काम में हेल्प के लिए, तो मैं कोई अपने आस गांव के आसपास का बंदा देखूंगा, तो अगर वो मिल जाएगा तो अपना ये काम सारा मैनेज कर लेगा। उसके बाद अपन फ्री रहेंगे और बढ़िया एकदम एक्सरसाइज वगैरह करेंगे, बढ़िया वीडियोज़ बनाएंगे। और ये देखिए गाइज कितना अच्छा सीन दिखाई दे रहा। अभी चलते हैं ऊपर की साइड में। अब यार मैं इतना ऊंचा आ तो गया हूँ, लेकिन उतरेंगे कैसे? ये देखने में जितना सिंपल लगता ना, लेकिन नीचे की साइड में देखते तो उतना ही खतरनाक दिखाई दे रहा है। अरे यार चोटी आ गई पहाड़ की, वाह क्या गजब का सीन है। वो आगे की साइड में चलते हैं, उधर थोड़ा और ज़्यादा ऊंचा है। और ये है दुनिया के सबसे पुराने पहाड़ अरावली पर्वतमाला। अगर कोई कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करता हो बंदा तो अपना एक क्वेश्चन रट लेना, कई बार आता है ये क्वेश्चन कि दुनिया के सबसे पुराने पहाड़, तो भैया अरावली पर्वतमाला। और ये राजस्थान में जो सिराई सिरोही डिस्ट्रिक्ट है गुजरात के साइड में, वहाँ से स्टार्ट होती है और ये पूरा जाता है दिल्ली तक, हरियाणा को क्रॉस करते हुए।
इस साइड में देखिए आप लोग, उधर सूरज है तो उस साइड से जो सीन देखते हैं वो मस्त दिखाई देता है। हाँ हाँ हाँ। और चलते हैं ऊपर। इधर पहाड़ की चोटी पर ऊपर की साइड में छोटा मंदिर सा कुछ बना हुआ है, नीचे से तो नहीं दिखाई देता, लेकिन अभी मैं इधर आया तो मुझे दिखाई दिया ही। ये देखिए आप लोग, इधर तो ये हरा झंडा है, मेरे ख्याल से कुछ और ही हो सकता है ये। ये देखिए आप लोग, ये कौन से देवता का मंदिर हो सकता है पता नहीं। इस झंडे को देख के अंदाज़ा लगाते हैं। इस पे तो सात सौ छियासी, ये इस्लामिक झंडा है कुछ ऐसा, तो मेरे ख्याल से ये कुछ, मैं कुछ बता नहीं सकता क्या चीज़ है ये। इसका गेट खोल के देखते हैं कि क्या चीज़ है ये। अरे यार मैं एकदम से देख के डर गया इसको। ये वाइट वाइट मुझे दिखाना कि एकदम से क्या दिख गया। पहली बार देख रहा हूँ ऐसी चीज़ में। ये क्या चीज़ हो सकती है यार, ये मंदिर भी नहीं है, पता नहीं यार क्या सिस्टम है। अगरबत्ती वगैरह भी है इधर तो, ये देखना आप लोग। अगर आपको किसी को मालूम हो तो कमेंट करके जरूर बताना कि क्या चीज़ हो सकती है। मैं तो पहली बार देख रहा हूँ ऐसी चीज़। इधर ये जो मुस्लिम लोग टोपी पहनते हैं वो सब भी इधर तो, लेकिन मेरे ख्याल से जितना मुझे आइडिया है इस एरिया के आसपास कहीं कोई मुस्लिम आबादी भी नहीं है। मतलब ये तो मतलब जो मुसलमानों का और हिंदुओं का कुछ मिक्स होता है ना, वैसा मिक्स दिखाई दे रहा मुझे तो। <laughs> पता नहीं क्या चीज़ है। गेट कर देते हैं वापस बंद। और इधर ये कुछ चिमटे वगैरह रखे हैं। अरे यार इधर तो त्रिशूल भी है। ये देखो आप लोग, मतलब यार ये अलग ही सिस्टम है, तो आज पहली बार देख रहा हूँ ये। ये मंदिर है या कुछ और है? इन चीज़ों को देख के तो ऐसा लगता है कि मंदिर हो सकता है, बाकी अंदर से कुछ और ही है। झंडे ये कुछ और ही बता रहे हैं, पता नहीं क्या चीज़ है ये। और लाइट वगैरह का कनेक्शन भी है इधर देखो, लेकिन जो लाइट का कनेक्शन हो रखा ना वो तार इधर तक, इससे आगे मतलब कोई है नहीं, यहाँ तक ख़त्म हो जाता मतलब तार, अंदर की साइड में कोई कनेक्शन है इसका। और इधर से सीन देखो, अपने को तो ये देखना है, एकदम प्रकृति को देखने आए हैं। ये देखो आप लोग कितना अच्छा व्यू दिखाई दे रहा है यार, गजब है। ये तो कितना कचरा कर रखा लोगों ने। इधर से पूरा आबादी एरिया दिखाई दे रहा है, ये पूरा गांव बसा हुआ है। ये देखो आप लोग, एक मिनट के लिए सोचो यार, अगर ये सारे घर नहीं होते, यहाँ पे कोई घर नहीं होता, पूरा एकदम प्राकृतिक जैसा नेचुरल होता ना, वैसा अगर ये व्यू होता तो कितना ज़बरदस्त ज़बरदस्त दिखाई देता ना यार। ये देखो आप लोग, गजब है। अपन पता किस साइड से आए थे, सामने आपको जो पतली सी रोड दिखाई दे रही ना, मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, ये वाली रोड, ये देखो आप लोग, इस रोड से आए थे। आगे की साइड में डबल रोड हाईवे है, उस हाईवे से मतलब इस साइड में अपन नीचे उतरे थे। और फिर ये जो रोड है, ये जो बड़े वाला पहाड़ है, इसके चारों तरफ़ से निकलती है और इसके जस्ट अपोजिट साइड में, उस साइड में अपना मंदिर है, जिस मंदिर में अपना आए हैं। तो चलिए अब नीचे की साइड में चलते हैं। उस साइड से रास्ता बना हुआ है और जो मैं आया था ना, वो उस साइड से आया था, लेकिन मुझे आइडिया नहीं था कि उधर, अरे यार, उधर पगडंडी बनी हुई है, वरना मैं उधर से आ जाता। मैं एकदम खड़ी चढ़ाई पर से आया था और अभी नीचे चल के मुझे अपने जूते साफ़ करने पड़ेंगे। ये देखो आप लोग कितने सारे कांटे चिपके हुए हैं और ये कांटों का सिस्टम देखो आप, जब मैं इनको जूतों से उतारता हूँ तो हाथ पे चिपक जाते हैं। इस साइड पगडंडी है और इस साइड में थोड़ा सा मतलब रास्ता ठीक है, मतलब एकदम खड़ा ढलान नहीं है, वरना मैं उधर से आया था ना, उधर तो बहुत खतरनाक रास्ता था। मैं सोच रहा था कि ऊपर तो चढ़ गया, लेकिन नीचे कैसे उतरेंगे, एकदम खड़ी चढ़ाई चट्टान जो बनी है उस पर। और ये देखो कितना सारा घास उग रखा है। अगर बारिश का मौसम होता ना तो ये मतलब नज़ारा और भी ज़्यादा अच्छा रहता, क्योंकि बारिश में पूरा जो पहाड़ है और आगे दूर दूर तक पहाड़ी पहाड़ बने हुए हैं, तो ये जो पूरे पहाड़ है वो एकदम हरे भरे हो जाते हैं। लेकिन चलिए ये भी ठीक है। ये देखो कितने बड़े बड़े पत्थर हैं। ये आग का पौधा किस काम आता है ये तो मुझे भी नहीं पता। <laughs> अरे यार वीडियो के बनाने के चक्कर में किधर से किधर ही आ गए। इस साइड में एकदम शांति है। ये देखो आप लोग, अब कोई भी फालतू की आवाज़ नहीं सुनाई दे रही। ऊपर मैं पहाड़ की चोटी पे था, उधर क्या था पूरा आबादी एरिया है, थोड़ा गांव सा बसा हुआ है, तो वहाँ से ट्रैफिक की बहुत सारी आवाज़ आ रही थी। और इस साइड में कुछ भी नहीं है। ये सामने देखो आप, इक्का दुक्का घर दिखाई दे रहे हैं और बाकी इधर से ये पहाड़ कवर हो जाता है तो उधर की आवाज़ इधर आती नहीं है, और इस साइड में भी ये कवर हो जाता है। एकदम शांति है। बस आगे की साइड में थोड़ा सा जैसे ये नदी बनी हुई है ना, तो वहाँ पे जो बजरी निकालने का काम चलता रहता है, वो भी मैं अगर टाइम रहा तो दिखाऊंगा आप लोगों को। तो वहाँ से कुछ इक्का दुक्का जेसीबी की आवाज़ आ रही है, बाकी कोई शोर शराबा नहीं है। और ये खेत देखो यार कितने सुंदर दिखाई दे रहे हैं।
कद कड्डा कौन ने?
कहने?
कौन बरोटा?
ये निकल जाएगा क्या बात लगा?
हैं?
फ़ोन का नहीं देखा था पका का नहीं देखा था लेकिन चलो का करोगा उनका वीडियो
वो तो चोटी पर जाके आए थे।
चुट्टी बताए
सुशीला आलम सही से।
हाथों गड़ गया तो फिर ते।
बता ये तो गड़ी नहीं।
अभी थोड़ी देर पहले ही घर पहुँचे और आज घर पहुँचने में काफ़ी लेट हो गया, अंधेरा हो रखा पूरा और सर्दी बहुत ज़्यादा हो रखी है। पिछले दो तीन दिन से सर्दी बढ़ गई, वरना इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं होती थी। और इस साल हमारे इधर सर्दी थोड़ा सा लेट है, जैसे आज मतलब नौ दिसंबर हो रखी है, वरना नौ दिसंबर तक तो बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ने लगती थी। और अभी दो दिन से सर्दी होने लगी है, मतलब काफ़ी लेट सर्दी चल रही है। और इधर अपने फार्म में मतलब जो गायें बाहर थी उनको अंदर कर रहे हैं और आज इसलिए जल्दी अंदर कर रहे हैं क्योंकि मैंने बताया ना दो दिन हो गए सर्दी कुछ ज़्यादा ही पड़ने लगी है इस वजह से। और मैंने इस तरह से टोपी वोपी लगा रखी है ना, मतलब अलग ही बना रखा है। तो पीछे कुत्ता है और वो मुझे देख के भौंक रहा है। हाँ अभी मैं बोला ना तो मेरी आवाज़ पे पहचान गया, मतलब इसलिए नहीं भौंक रहा, वरना भौंक रहा था दूर से। <laughs> हेलो हेलो, आजा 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 आजा, अरे रुक जा रुक जा, ये अपना कुत्ता नहीं है, अपना पड़ोसियों का कुत्ता है। लेकिन कुत्ते को क्या चाहिए, कुत्ते को बस थोड़ा सा लाड़ दुलार कर दो, एक दो रोटी दे दो, फिर अपना मित्र बन जाता है। तो यही अपना है मित्र बना हुआ है। और इधर का ये देखिए आप लोग, अभी जैसे गायों को अंदर किया है ना, तो जो तिरपाल लगा रखे हैं तिरपाल को कवर कर देंगे, क्योंकि हल्की हल्की ठंडी हवा चल रही है और ये चुभने वाली हवा है, इसलिए गायों को कोई दिक्कत नहीं हो इस वजह से। और इसके साइड में कुछ वो रस्सी लगा रखी है, मतलब जो ये जब हम तिरपाल सिलवा के लाए थे उसी टाइम ये रस्सी लगवा दी थी, तो इस, इसे बांध देते हैं ताकि जैसे गाय मुंह से पकड़ के इनको खिसका देती हैं तो वो एकदम मतलब बंधा रहेगा। ये देखिए आप। और ये तिरपाल जैसे चारों तरफ से लगा रखे ना अपन, तो इस साइड के कवर हो जाएंगे और आगे की साइड में कवर हो जाएंगे। और ये अपनी लड्डू जी, अभी अब ये देखो आप लोग, मैंने मोबाइल की लाइट ऑन कर रखी है ना, और मोबाइल की जो लाइट इसकी आंखों में पड़ती है गायों के, तो जैसे ये चमकती आंखें, ऐसे इंसानों की आंखें नहीं चमकती, ओनली गायों की, और जैसे जो जानवर रहते हैं उनकी आंखें चमकती हैं। हेलो हेलो। और आज का लोग इधर ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद, राम राम, बाय।